हेलो फ्रेंड्स, Windows 11 जब से लॉन्च हुआ है तो आपने देखा होगा बहुत सारे पुराने लैपटॉप्स में विंडोज़ इंस्टॉलेशन के सिस्टम मिनिमम सिस्टम रिक्वायरमेंट्स के एरर आने शुरू हो गए हैं और वो Windows 11 इंस्टॉल नहीं कर पा रहे हैं या अपने Windows 10 को अपग्रेड नहीं कर पा रहे हैं। तो आज मैं इस वीडियो में इसी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आया हूँ। तो आप इसमें देख सकते हैं कि हमने विंडोज़ का यूएसबी बूटेबल लगाया हुआ है और ये इंस्टॉलेशन इंस्टॉल नाउ पर मैंने क्लिक किया है। जैसे ही इंस्टॉल नाउ पर क्लिक किया है तो आप देख सकते हैं यहाँ PC cannot run Windows 11, the PC doesn't meet the minimum system requirement to install this version. तो ये प्रॉब्लम अभी जितने भी पुराने सिस्टम्स हैं उसमें आने शुरू हो गए हैं। तो इसके लिए मैं बताता हूँ क्या करना है जिससे आप किसी भी सिस्टम में कितना भी पुराना हो, पेंटियम 4 हो, उसमें भी Windows 11 चल सकता है। हमने वो इंस्टॉल किया है, तो आप वीडियो में बने रहिए और सब्सक्राइब कर लीजिए। अब आगे बढ़ते हैं। ये इस एरर को हमें सबसे पहले क्लोज करना है। यहाँ से क्लोज करते ही अब यहाँ इस पोजीशन पर ही आपको शिफ्ट प्लस F10 प्रेस करना है। शिफ्ट प्लस F10, जैसे ही आप शिफ्ट प्लस F10 करेंगे तो ये आपको कमांड प्रॉम्प्ट पर ले जाएगा। कमांड प्रॉम्प्ट पर आपको रजिस्ट्री एडिटर का कमांड लिखना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं रेज एडिट, रेज एडिट लिखते ही आपका ये रजिस्टर रजिस्ट्री एडिटर ओपन हो गया। अब आपको यहाँ पर मशीन में जाना है, एच की लोकल मशीन, एच की लोकल मशीन के बाद सिस्टम में जाना है, उसके बाद सेटअप में जाना है। आपको यहाँ सेटअप में जाना है और सेटअप पर राइट क्लिक करके न्यू में जाना है और न्यू की प्रेस करना है। सेटअप में राइट क्लिक करके न्यू की क्रिएट करना है। की आपको लैब कॉन्फ़िग के नाम से क्रिएट करना है।
लैब कॉन्फ़िग के नाम से हमने की क्रिएट कर दिया है। अब इस पर क्लिक करने के बाद इधर ब्लैंक एरिया में राइट क्लिक करके न्यू डीवर्ड 32 बिट वैल्यू इस पर क्लिक करके बाईपास करना है। जितने भी रिक्वायरमेंट चेक होते हैं उसको बाईपास करना है। बाईपास tpm चेक, इस पर डबल क्लिक करके इसका वैल्यू 1 रखना है। तो ये हो गया। अगला, अगला न्यू क्लिक करना है और डी वर्ड 32 बिट वैल्यू में जाना है और नेक्स्ट बाईपास एंट्री करना है। Next CPU check, bypass CPU check करना है। इसकी वैल्यू भी डबल क्लिक करके 1 करके ओके कर देना है। तीसरा जो हमारा रिक्वायरमेंट चेक होता है Windows 11 के समय वो है रैम चेक। तीसरा रैम चेक हो गया। अब चौथा जो है वो secure boot चेक होता है। तो हमने न्यू पर ब्लैंक एरिया में क्लिक करके D word 32 bit value पे क्लिक करना है और यहाँ पर फिर एंट्री करना है। हमने secure boot चेक भी कर लिया है। रैम चेक के वैल्यू को हमने 1 नहीं किया था, ये हमने 1 करना है। यहाँ पर देखिए सभी 1 है, एक 0 secure boot को भी 1 कर देते हैं। अब ये चारों एंट्री हमने ये लैब कॉन्फ़िग की में क्रिएट कर दिया है और सबका वैल्यू 1 कर दिया है। बस इतना ही एंट्री करना है और इसको क्लोज कर देना है और इसको क्लोज कर देना है। अब आपका सेटअप रेडी है आगे बढ़ने के लिए। अब विंडो से हमने फिर से की क्रिएट कर दिया है लैब कॉन्फ़िग, और यहाँ पर हमने चारों एंट्री जो हमने पहले बताए थे वो यहाँ से दोबारा से कर दिया है। अब यहाँ पर हम देखते हैं कि ये होता है नहीं, इसको पर क्लिक करना है। अब हमें देखना होगा कि क्या ये आगे बढ़ सकता है। आप देख सकते हैं। तो हमें क्लोज नहीं करना है क्योंकि ये टेम्पररी एंट्री है, यहाँ पर हम रजिस्ट्री में सेव नहीं कर सकते यहाँ से। तो अभी हमें यहाँ पे क्लिक करना है और इन सभी चीज़ों से ये कस्टम इंस्टॉल पर क्लिक करके अब यहाँ पार्टीशन हो, यहाँ पर करके आप आगे नेक्स्ट Windows 11 इंस्टॉल कर सकते हैं। अब यहाँ से मैं पूरा इंस्टॉलेशन आपको इसलिए नहीं दिखाऊंगा क्योंकि आप बिना वजह आप पूरा वीडियो डेटा वेस्ट करेंगे। तो इतना करके आपको केवल पाँच मिनट में आपको हमने सारा स्टेप बता दिया है। अगर किसी तरह की प्रॉब्लम हो किसी सिस्टम में तो आप हमें ज़रूर बताएं, कमेंट करें, लाइक करें और सब्सक्राइब करें। Windows 11 का सीरीज़ कंटिन्यूसली चलेगा अभी, क्योंकि अभी हमने शुरू किया है और भी सारे Windows 11 से रिलेटेड समस्याओं को अब नेक्स्ट वीडियो अपग्रेड करने के ऊपर है। ये न्यू इंस्टॉलेशन में।